हाँ जी, गुड इवनिंग, कैसे हो आप लोग? चलो स्टार्ट करते हैं। और हमने पिछली क्लास में मैंने कहा ना अब थोड़ा सा इम्पोर्टेंट, अ, टॉपिक चल रहा है, तो पिछली क्लास में क्या डिस्कशन किया था रिवीजन कर लेते हैं जल्दी जल्दी से। रिवीजन करवाना मेरी मजबूरी है थोड़ी सी। तो पढ़ रहे थे सब बाइनोमियल मॉडल, और बाइनोमियल में सबसे पहला अप्रोच जो कर रहे थे उसका नाम था रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। ठीक, हम ऐसी दुनिया में हैं जहाँ रिस्क नाम की चीज ही नहीं है, इसलिए हम वहाँ रिस्क फ्री रेट यूज करते थे डिस्काउंटिंग करने के लिए। तो बाइनोमियल की जो एजम्पशन थी वो दो एजम्पशन पे काम हो रहा था। कौन-कौन सी एजम्पशन थी दो? पहली एजम्पशन थी कि only two possible price on maturity, दो ही पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं। प्राइस दो वो क्वेश्चन वाला देगा, या सर हमको अगर मान लो ऐसा करना होगा तो दो पॉसिबल प्राइस वो सॉफ्टवेयर में हम डाल देंगे, वो हो जाता। दो पॉसिबल प्राइस। मुझे प्रैक्टिकली कैसे बाइनोमियल को यूज किया जाता है, सॉफ्टवेयर कैसे यूज किया जाता है, अभी नहीं समझाना है सर जी, मुझे समझाना है आपको, अ, एग्जाम के लिए जो इंपॉर्टेंट है, पहले वो डिस्कस कर ले, उसके बाद दिक्कत नहीं है। ठीक है सर, इसके बाद तो दो पॉसिबल प्राइस हो सकती है और रिस्क नाम की चीज नहीं है। दो चीज, दो एजम्पशन से बाइनोमियल का काम होता था। रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी में स्पेशली एजम्पशन है कि रिस्क न्यूट्रल है। उसके बाद हमने कहा ठीक है जी दो पॉसिबल प्राइस हो सकती है, तो वो रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी हमको निकालना पड़ता था। रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला मैंने आपको दिया हुआ है, वो आपको याद होगा। अगर याद नहीं, उसका डेरिवेशन भी समझाया है। अगर सर याद नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं, मैं यहां करवा दूंगा। ठीक है, इसके अलावा मैंने वैल्यू ऑफ कॉल ऑप्शन निकालने का और वैल्यू ऑफ पुट ऑप्शन निकालने का भी फॉर्मूला बताया। हालांकि वो फॉर्मूला कोई काम का नहीं है, हमने लॉजिक के साथ एक्सपेक्टेड वैल्यू ऑफ ऑप्शन का हमने प्रेजेंट वैल्यू ही किया है और कुछ नहीं। और प्रेजेंट वैल्यू के लिए हमने क्या किया था सर, प्रेजेंट वैल्यू के लिए हमने डिस्काउंटिंग किया था आरएफ से, बस, और कुछ नहीं है। हालांकि हम step number 1, step number 2, step number 3, step number 4 में करते हैं तो ज्यादा अच्छा है, आप बिना स्टेप्स के भी सॉल्व कर सकते हैं। सर आज की क्लास का टारगेट क्या है? जो ब्रेक से पहले की जो क्लासेस है उसमें बाइनोमियल ही डिस्कस होगा, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी ही डिस्कशन होगा। और ब्रेक के बाद शायद क्लासेस लंबी जा सकती है क्योंकि उसमें वो जो दो अप्रोच है ना, रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो अप्रोच और एक कौन सा डेल्टा हेजिंग, बाइनोमियल की तीन है, रिस्क न्यूट्रल अभी ब्रेक से पहले जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है, डेल्टा हेजिंग और रेप्लिकेटिंग पोर्टफोलियो के क्वेश्चंस ही नहीं आए हैं तो कम इंपॉर्टेंट है, पर वो ब्रेक के बाद हो जाएगा। इट मीन्स है कि आज की क्लासेस में हमारा कंप्लीट तौर पे बाइनोमियल खत्म हो जाएगा जी।
ठीक, और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक चल, तीन पार्ट है, तीन में से फर्स्ट पार्ट हो चुका है बेसिक, सेकंड पार्ट चल रहा है और इसके बाद थर्ड, तो सेकंड पार्ट और खत्म है, बताओ ऑप्शन खत्म हो जाएगा और ऑप्शन बड़ा मुश्किल माना जाता है। तो सर क्वेश्चन हो जाए क्या? यस, और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपने रिवीजन करके आया होगा। तो ये रहा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8, ठीक है, अपनी बुक में जाइए, क्वेश्चन नंबर 8 ओपन कीजिए और हम करने जा रहे हैं क्वेश्चन नंबर 8। और क्वेश्चन नंबर 8 जो है वो स्टडी मटेरियल, और स्टडी मटेरियल कब किसका? न्यू सिलेबस का, क्योंकि न्यू सिलेबस की ही क्लासेस है तो न्यू सिलेबस का स्टडी मटेरियल, और साथ में प्रैक्टिस मैनुअल आता था ओल्ड सिलेबस में, प्रैक्टिस मैनुअल, उसमें भी यही क्वेश्चन डला हुआ था। तो चलो अच्छी बात है, जरा देखते हैं क्या लिखा लिखा है। क्वेश्चन नंबर 8, the current market price of an equity share. मतलब सर यहाँ गिवन लिखते हुए चले, यस, स्टेप नंबर में 1 कुछ है नहीं है, मैं यही लिखते चलता हूँ, स्टेप नंबर 1 गिवन, ताकि मुझे आसानी हो क्वेश्चन बनाने में। तो सबसे पहले करंट मार्केट प्राइस दे रखा है साहब, current market price, current market price कितना? 420। करंट मार्केट प्राइस को हम क्या बोलते हैं? एस, एस जीरो भी बोलते हैं कुछ लोग, हम एस बोलेंगे, ठीक है, एस। और एस कितना है? रुपीज फोर टू जीरो, ठीक है। पीरियड कितना है? 3 मंथ्स, ठीक है। आर निकालने के मैक्सिमम एंड मिनिमम प्राइस कितना? मैक्सिमम प्राइस है 500 और मिनिमम प्राइस है 400। इसकी मदद से हम क्या निकाल सकते हैं सर? हम यूएस निकाल सकते हैं, 500 डिवाइडेड बाय 420। सर इसके अलावा हम डीएस भी निकाल सकते हैं, 400 डिवाइडेड बाय 420, ठीक है, एक बार निकाल ही लेते हैं ना यार। 500 डिवाइडेड बाय 420, one point one nine, one point one nine zero four seven है, जीरो फाइव ले लेता, 400 डिवाइडेड बाय 420, सर 0.9524। सर ये प्रोबेबिलिटी ये जो है ये हमें कितना डिजिट तक लेना चाहिए? वैसे तो 4 डिजिट, पर फिर भी ना जो वैल्यू दिया है वो पॉइंट के बाद 4 डिजिट दिया ना तो मैं 4 लूंगा। बात समझो, बात समझो, मेरा जो ऑब्जेक्टिव होता ना वो ये होता कि यार इधर कितना वैल्यू दिया है पॉइंट के बाद, कुछ वैल्यू दिया हुआ है, ये तो मैंने पढ़ा नहीं है, पर अगर वैल्यू कितना दिया पॉइंट के बाद 4 तो आगे से मैं 4 ही लूंगा। अगर ये 2 ही देता तो मैं आगे 2 लेता, ठीक है। जो गिवन है वो कितना पॉइंट के बाद कितना दे रखा, और सर कुछ नहीं दिया तो 4 लेंगे भरना भाई, बात खत्म।
रिस्क फ्री रेट है आठ परसेंट, आठ परसेंट पर एनम, और पीरियड कितना है? 3 मंथ्स। तो आर आठ परसेंट, कुछ लिखा नहीं है, कंपाउंडेड एनुअली, कंपाउंडेड, अ, कुछ भी नहीं लिखा कंपाउंडेड के। तो हम जनरली क्या करते हैं, आठ परसेंट है तो तीन महीने का कितना हुआ, आठ into three by twelve, eight into three by twelve, तो वैसे तो टू परसेंट हुआ। तो R is equal to one point zero two लिखता, हंड्रेड परसेंट लिखता, पर यहां नहीं लिखूंगा। क्यों नहीं लिखूंगा मैं समझा रहा हूं। What should be the value of three month call option? Call option का वैल्यू निकालना है और कौन सी मॉडल से, देखो कितना अच्छा बताया, रिस्क न्यूट्रल मॉडल से। रिस्क न्यूट्रल वही जो हम पढ़ा है। और एक्सरसाइज प्राइस कितना दिया, चार सौ पचास, यहां लिख देता एक्सरसाइज प्राइस चार सौ पचास। इसका मतलब सर ये कौन सा ऑप्शन है, ये सर कॉल ऑप्शन है। कॉल ऑप्शन मतलब एरो इस तरह से चार सौ पचास से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज, यहां तक ठीक है। ये देखो बेटे ये क्या, क्या लिखा है सर, ये, ये क्या दिया है sir, given E power point zero two is equal to value दे रखा है सर। इसका मतलब ये तो कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग का फैक्टर दे रखा है, हाँ, और कितने परसेंट का, दो परसेंट का, और मुझे दो परसेंट है, वैसे तो मैं वन पॉइंट जीरो टू लेता, पर यहां मैं वन पॉइंट जीरो टू नहीं लूंगा। भले यहां कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग नहीं लिखा हुआ है, लेकिन नीचे फैक्टर दे रखा है। इट मींस हर बात को लफ्जों में कहना जरूरी नहीं है, इंडिकेशन से, इशारों से समझ सकते हो ना यार कि हाँ सर कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग यूज करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ फैक्टर दे रखा। इसका मतलब वो कहना चाहता है कि भैया सर जी भले ही हमने यहाँ eight percent per annum continuously compounding नहीं लिखा है, पर ये दिया है ना, तो आप लीजिए, आप लिखिए one point zero two zero two, ठीक है जी, बस तो काम हो गया। आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा, अगर आठ नंबर का आता है तो भाई लॉटरी नहीं लगेगी आपकी, सोचो ना यार क्या है इसमें। चलो तो स्टेप नंबर टू में क्या होता है सर, स्टेप नंबर टू में होगा risk neutral probability. Risk neutral probability, और रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी का क्या फॉर्मूला पता है? हाँ सर फॉर्मूला पता है, P is equal to R, R की जगह मैं ई पावर आर टी भी लिख सकता हूँ, minus E power R T, वही माइनस टी।
U minus T. आप आर भी लिख सकते हो, पर कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग होता ना तो उसको ई पावर आर टी लिखोगे तो ज्यादा अच्छा। और दिया हुआ है शायद 1.0202, 1.0202 माइनस डी कितना है भाई, 0.9524, 0.9524 divided by 1.1905, one, sorry, 1.1905 minus 0.9524। Answer sir इसमें तो जो आईसीएआई का सॉल्यूशन आपने दिया हुआ है बुक में, पर उसमें तो प्रेजेंटेशन कुछ और है। बेटे देखो आईसीएआई का प्रेजेंटेशन इसमें कुछ और है, पर ऐसे बड़े सारे क्वेश्चंस हैं जिसमें प्रेजेंटेशन वही है जो हम करने जा रहे हैं। एक ही प्रेजेंटेशन करेंगे, वो भी मैं समझा सकता हूँ। जो फॉर्मूला हमने डिराइव किया था ना उसी, उसने उसी को उठाया, हम ऐसे ही करेंगे, ठीक, क्योंकि 90% क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व किया आईसीएआई ने। एक क्वेश्चन अलग है तो हम उस क्वेश्चन पे क्यों फोकस करें, 90% पे करते ना। तो सर 1.1905 माइनस 0.9524 एम प्लस में डाल देते हैं, 1.0202 माइनस 0.9524 divided by M R C equal to 0.2844, 0.2848 है उसमें, इसमें फोर फोर आ रहा है, चलो ठीक, 0.2844। सर उसमें तो 0.2848 आ रहा है, चल जाएगा भाई इतना, ठीक ठीक है सर। एक्चुअली ये जो प्रोबेबिलिटी इन्होंने पूरा ले रखा है, ठीक। अब स्टेप नंबर 3 हमें क्या करना है सर, हम बाइनोमियल ट्री बनाएँगे। सर जरूरी है क्या बनाना? जरूरी नहीं है साहब, पर बनाने में 8 नंबर का क्वेश्चन आता है तो थोड़ा सा बना दोगे तो कोई तकलीफ हो रही है क्या आपको? ठीक है, तो बोलो भाई ये वाला इंक लेता। आज प्राइस कितना रुपए है सर? आज प्राइस है 420। प्राइस या तो ज्यादा हो सकता है या तो कम हो सकता है, कितना कितना हो सकता है? क्या क्या लिखा है? मैक्सिमम 500, 400, 500 हो सकता है, 400 हो सकता है। ठीक, प्रोबेबिलिटी आपने निकाला, यहाँ का कितना निकला? 0.2844, 1 माइनस 0.2844।
One minus point two eight four four, तो point seven one five six. अभी क्या निकालना हमें, सी यू सी टी। और मैंने कहा बच्चे क्या गलती करेंगे, गलती क्या करेंगे, अस्सी रुपये लिख देंगे, पाँच सौ माइनस चार सौ बीस। और मैंने कहा बस यही गलती मत करना, एक्सरसाइज प्राइस तो चार सौ पचास है। अच्छा सर, तो यहाँ क्या जाएगा फिफ्टी और यहाँ क्या जाएगा जीरो। ठीक है सर, अब कहाँ पे आ जाते, अब आ जाते हैं हम step number four, value of call option C zero. तो C zero is equal to, formula लिखना चाहिए आपको, C zero is equal C U P plus C D one minus P divided by capital R भी लिख सकते हो, पर मैं यहाँ ई पावर आर टी लिखूंगा जो आई सी ए आई करता है। ठीक है सर, सर इन्होंने तो सजेस्टेड में फॉर्मूला नहीं लिखा, मत लिखने दो ना यार, हम अपना काम करें। ठीक है सर, तो यहाँ जाएगा sir fifty into point two eight four four plus zero into point seven one five six divided by one point क्या है जीरो टू जीरो टू है ना, जीरो टू जीरो टू, तो फाइनल आंसर है fifty into point two eight four four divided by one point zero two zero two. Answer आ गया थर्टीन पॉइंट नाइन फोर, उनका नाइन सिक्स आ रहा है, चल जाएगा इतना थर्टीन पॉइंट नाइन फोर। ठीक है, हालांकि आपको लग रहा होगा कि आईसीएआई ने चार लाइन में क्वेश्चन खत्म कर दिया, जो आपने एक आध पेज लगा दिया, नंबर भी देखो आठ नंबर का। दूसरी बात, ये क्वेश्चन खत्म कर दिया लेकिन आगे वाले क्वेश्चन खत्म नहीं किया होगा ऐसा। ठीक है जी, कैसा लगा क्वेश्चन? बेहतरीन से। चले जी आगे और एक क्वेश्चन उठा दे, क्वेश्चन नंबर नाइन। खास बात यह है कि ये भी क्वेश्चन प्रैक्टिस मैनुअल में डला हुआ था ओल्ड सिलेबस का। जब न्यू सिलेबस का स्टडी मटेरियल आया तो ये क्वेश्चन भी चुनकर इसमें डाल दिया गया, तो ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और इसको भी मुझे ही करवाना होगा। देखते हैं क्वेश्चन में, बड़ा क्वेश्चन दिख रहा है भाई, ध्यान से पढ़ना पड़ेगा और पढ़ सकते हो, मुझे ऐसा लगता है। स्टार्ट करते हैं एक बार पढ़।
लिखा है Sumana wanted to buy share of EIL which has a range of 411 to 592, 411 और 592। तो सर ये मिनिमम प्राइस हो गया और ये मैक्सिमम प्राइस हो गया। और कब की बात है? बोले एक महीने बाद, तो पीरियड कितना हो गया? टोटल 1 मंथ हो गया। ठीक है, यहाँ तक ठीक है। द प्रेजेंट प्राइस पर शेयर तो 421 दिया है, तो इससे यू निकल जाएगा, इससे डी भी निकल जाएगा। हर ब्रोकर, अब यहाँ से यहाँ कंफ्यूजन है, her broker inform her that the price of this share can sure, ये श्योर है, sure up to 522 within a month. तो जो ब्रोकर है ना, किसका? सुमाना, जो ब्रोकर है वो क्या कह रहा है? ब्रोकर ये कह रहा है कि जी ऐसा है सुमाना जी, जो प्राइस है वो ऐसा लगता है कि 522 तक जाएगा, 522। तो क्योंकि प्राइस बढ़ेगा आपको ऐसा लग रहा है, पक्का है 522 विद इन अ मंथ, उससे ऊपर चला जाए तो बहुत अच्छी बात है। So that she should buy a 1 month call, 1 month call important है, 1 मंथ कॉल खरीदने को तैयार हो गए। और क्या लिखा, in order to be prudent in buying the call, बोले कॉल खरीदना है, कॉल ऑप्शन खरीदना है, पर कॉल ऑप्शन खरीदेंगे कब? बोले जब शेयर का प्राइस ज्यादा होगा या कम से कम कितना होगा, 522। दिस इज इंपॉर्टेंट। शेयर का प्राइस 522 या उससे ज्यादा है तभी हम कॉल ऑप्शन खरीदेंगे। ऐसा क्यों सोच रहे हैं हम? इसलिए तो सोच रहे हैं कि यार एक्सरसाइज प्राइस क्या होता था, कॉल ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस क्या होता था? सर कॉल ऑप्शन का एक्सरसाइज प्राइस होता था कि शेयर का प्राइस दिस एक्सरसाइज प्राइस या उससे ज्यादा हो, ज्यादा होना चाहिए ना, तभी कम से कम उतना, हालाँकि प्रीमियम जाएगा और उससे ज्यादा होगा तो बहुत अच्छी बात है। इट मीन्स ये 522 है क्या, बस ये डिसाइड करना। The assurance of which could not be given by her broker. बोले 522 या उससे ज्यादा होना चाहिए, इनका ये कहना मैं कॉल ऑप्शन तभी खरीदूँगी जब शेयर का प्राइस ज्यादा होगा या कम से कम 522 होगा। मैक्सिमम प्राइस तो हमको मालूम है 592 और 4, ये 522 है कौन, क्या प्राइस क्या है एक्चुअल में, ठीक है मालूम है। अगर मेरी नजरों से देखो तो एक ही प्राइस दिखाई दे रहा है, इसको मैं बोल सकता हूं एक्सरसाइज प्राइस। एक्सरसाइज प्राइस क्या हमें मिनिमम प्राइस मालूम है? हाँ। क्या हमें मैक्सिमम प्राइस मालूम है? हाँ। तो एक ही तो बचा एक्सरसाइज प्राइस। और यहाँ की लैंग्वेज से ऐसे ही लग रहा कि यार 522 या उससे ज्यादा होना चाहिए, तो एक्सरसाइज प्राइस, पर आगे एक्सरसाइज प्राइस देगा तो अलग बात है। Though she understands the uncertainty of the market, she wants to know the probability. Probability पता करना चाहते हैं।
Of attaining the price of rupees 592। तो देखो यहाँ भी बोला 592 होने की प्रोबेबिलिटी, 592 ये नहीं है, 592 ये है, मतलब, मतलब प्रोबेबिलिटी पता करना चाहते हैं मैक्सिमम प्राइस की, प्रोबेबिलिटी ऑफ अपर प्राइस, ठीक है। So that buying a one month, ताकि वो 1 मंथ कॉल ऑप्शन खरीद सके। At the execution price 522 is justified. Sir फिर क्या बोला एग्जीक्यूशन, बेटे ये एक्सरसाइज प्राइस है, वो पता करना चाहते हैं प्रोबेबिलिटी, ठीक है, ठीक है। एडवाइस देना है उसको, एडवाइस क्या देना पता नहीं, एडवाइस देना है बोलता है, ठीक है। Take the risk free interest to be 3.6% and, uh, उसका वैल्यू दे रखा 1.037। पहला क्वेश्चन मेरे भी मन में आपके भी मन में, क्या हमें कॉल ऑप्शन का वैल्यू पूछा है? कॉल ऑप्शन का वैल्यू नहीं पूछा है साहब, कहीं भी कॉल ऑप्शन का वैल्यू नहीं पूछा, दिख रहा है आपको? ठीक है सर, कॉल ऑप्शन का वैल्यू नहीं पूछा है, सिर्फ क्या पूछा? प्रोबेबिलिटी। मतलब सर, मतलब सर सीधी सी बात है, सिर्फ आपसे रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी पूछा, ना तो ये पूछा ना तो ये पूछा। फिर भी अगर आपको जबरदस्ती मेहनत करनी है तो अलग मैटर, प्रोबेबिलिटी भर पूछा है। तो सर क्या करें, फिर प्रोबेबिलिटी निकालते हैं, फिर प्रोबेबिलिटी निकालते हैं, क्यों जमाने भर का टेंशन ले यार, ठीक है। अगर वो सर कॉल ऑप्शन का वैल्यू पूछता तो हमको मालूम है एक्सरसाइज प्राइस ये है, तो फिर हम बाइनोमियल ट्री वगैरह, यहाँ सिर्फ प्रोबेबिलिटी पूछा। तो एक बार हम करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले गिवन तो लिख देते हैं, मतलब दो स्टेप्स में काम हो जाएगा कि यस गिवन। तो एस दिया है क्या? यस 420, ठीक है सर। क्या हम यू निकाल सकते हैं? यस, 592 डिवाइडेड बाय 421। क्या डी भी निकाल सकते हैं? यस, 411 डिवाइडेड बाय 421। क्या आर भी निकाल सकते हैं? देख लेते हैं आर का, ले निकाल, 592 डिवाइडेड बाय 421। तो अब यहाँ कितना डिजिट लिखना पड़ेगा, तो चेक करो कहीं वैल्यू दिया हुआ है कि ई का। यस, यहाँ देखो पॉइंट के बाद कितना डिजिट दिख रहा है सर, 3 ही दिख रहा है, तो मैं यहाँ 3 ही वैल्यू लूँगा, ठीक है, पॉइंट के बाद 3 डिजिट तक।
तो सर ये अब क्या ले ले, वन नहीं सॉरी ये निकला है ना, वन पॉइंट फोर जीरो सेवन ले ले सर, फोर जीरो सिक्स वन है, फोर जीरो सिक्स ही ले लेते हैं, four one one divided by four twenty one. तो सर यहाँ ले लेते हैं पॉइंट नाइन सेवन सिक्स ले लेते हैं। अब बचा आर, और आर में दिक्कत है। आर का मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया है, तो ये दिया है बेटे, अब ध्यान देना, ये दिया है थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट, और थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट के साथ कुछ नहीं लिखा कि पर एनम है कि नहीं है। हम कब का निकाल रहे हैं, हम वन मंथ का ही निकाल रहे हैं, एक महीने बाद का। तो थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट के साथ कुछ भी नहीं लिखा है, तो क्या हमें इसे पर एनम लेना चाहिए? यस। याद रखना पूरे एसएफएम में अगर परसेंटेज के साथ कुछ नहीं लिखा है तो हम पर एनम लेते ही लेते हैं, क्योंकि यहाँ की बात नहीं, आगे डेरिवेटिव में, आगे फॉरेक्स में भी मैं ये बात बार बार बोलूँगा, कुछ नहीं भी लिखा है तो पर एनम। तो उस हिसाब से अगर मैं लेता यहाँ तो मैं क्या करता, three point six into one divided by twelve ऐसे ले लेता, ठीक, ओके। और उसके बाद फिर सोचता पर इंस्टीट्यूट ने क्या किया है, सुनना ध्यान से, यहाँ इन्होंने थ्री पॉइंट सिक्स लिया है और इंस्टीट्यूट ने थ्री पॉइंट सिक्स को एक महीने का रेट माना है। बोले इसको आप मंथली मत करो, ये वन मंथ का ही रेट है, और इसके हिसाब से इन्होंने कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग का फैक्टर भी दे दिया। क्योंकि ये कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग का फैक्टर दिया है तो हो सकता है कि मैं इसको वन मंथ का मान लूँ कि यार वन मंथ का उसने निकाला नहीं है। जैसे पिछला क्वेश्चन देखो, कहाँ गया भाई, कहाँ गया पिछला क्वेश्चन, ये देखो यहाँ आठ परसेंट रेट दिया है, हालाँकि इसमें पर एनम लिखा है, पर पर एनम नहीं भी लिखा रहता तो मैं इसको पर एनम मानता, हंड्रेड परसेंट आपको भी मानना, हल्के में मत लेना इस बात को। पर यहाँ उन्होंने देखो यहाँ कितने परसेंट का दिया है, अगर आठ परसेंट के साथ कुछ नहीं लिखा रहता और यहाँ वैल्यू ई जीरो पॉइंट जीरो एट देता तो फिर शायद मुझको इसको भी तीन महीने का मानना पड़ता, लेकिन यहाँ तीन महीने का उसने निकाल कर वैल्यू दिया है, ठीक है, इस क्वेश्चन में। अब इस क्वेश्चन की बात करो, इस क्वेश्चन में थ्री पॉइंट सिक्स जीरो परसेंट लिखा है, वैसे मैं इसको पर एनम ही मानूँगा और मैं वन मंथ का निकालूँगा, लेकिन जैसे यहाँ वैल्यू देखा तो मुझे ऐसा लगा यार ये वैल्यू दे दिया है, मतलब ये ही आपको उठाकर लेना, मतलब ये जो रेट है ये वन मंथ का ही, ठीक है, इसलिए मैं इसको वन मंथ का मान रहा हूँ, ठीक है। इट मीन सर ये गलत है क्या? ये गलत है, हमें ये नहीं लेना, हमें दिया है E zero point zero three six is equal.
और दिया one point zero three seven, one point zero three seven. यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं। तो सर अब हम क्या करें, अब हम एक्सरसाइज प्राइस लिख ले की जरूरत नहीं है, सिर्फ प्रोबेबिलिटी पूछा तो क्यों हम जब-, जबरदस्ती काम करें। स्टेप नंबर टू करते हैं, रिस्क न्यूट्रल प्रोबेबिलिटी। प्रोबेबिलिटी का फॉर्मूला आपके पास है ही। क्या कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग है? Yes. E power R T minus D divided by U minus D. ठीक है, ठीक है सर। तो P is equal to one point zero three seven minus point nine seven six divided by one point one point four zero six minus point nine seven six. One point four zero six minus point nine seven six, M plus में डाला, one point zero three seven minus point nine seven six divided by M R C equal to, तो ये आ गया zero point one four one nine या वन एट ले लो, क्या फर्क पड़ता। ठीक है, ठीक है सर। तो ये था प्रोबेबिलिटी। तो दस probability of rise in price, ये दिख रहा, मैं लिख दूं क्या, probability of rise in price is zero point one four one. अब इस क्वेश्चन में ना एक शब्द और लिखा जिसपे मुझे बच्चों ने परेशान किया था, और लिखा एडवाइजर। भाई साहब एडवाइस कैसे करो, कहीं लिखा है ना ये शब्द एडवाइस, एडवाइस हर। अब समस्या इन शब्दों पे, एडवाइस हर लिखा है ना सर, कुछ एडवाइस तो करो उसको भाई। एडवाइस कर सकता था जब मैं वैल्यू निकालता कॉल ऑप्शन की और मुझे प्रीमियम का अमाउंट दिया रहता तो मैं एडवाइस करता कि हाँ जी ऑप्शन खरीदना है कि नहीं खरीदना। यहाँ एडवाइस हर लिखा तो यहाँ कोई भी एडवाइस नहीं कर सकता और इंस्टीट्यूट ने भी नहीं कर रखा, तो आप भी मत करो, जबरदस्ती दिमाग मत चलाना, ठीक है जी, हो ही नहीं सकता है। चले आगे।
Question number ten, question number ten, question number ten, question number ten sir homework दे दीजिए, कितने अच्छे बच्चे हो आप। क्वेश्चन नंबर टेन में आपको होमवर्क दे रहा हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन बना के लाना है, किसी भी हालत में करना, घर जाके, घर जाके, घर क्या, घर में ही बैठे हो आप, एटलीस्ट क्लास खत्म होने के बाद होमवर्क कर देना बच्चों, बस इतना सा। या क्लास रोक के कर लो क्वेश्चन, क्या फर्क पड़ता है, आपको तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, रिकॉर्डेड क्लासेस में यही फायदा है बस। तो अब अगले कॉन्सेप्ट की ओर बढ़े, यस, और अगला कॉन्सेप्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ध्यान से समझना पड़ेगा। ठीक है सर, समझाइए। आ, पानी पी लूं यार सबसे अच्छा। कर लो जब तक क्वेश्चन नंबर टेन, टाइम है आपके पास। हाँ जी तैयार हो? हो गया? चलो जी अब सुनो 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 सुनो, अब काम की चीज है। Two period bino, sorry binomial model, binomial model, binomial model में हम क्या कहते थे? बाइनोमियल मॉडल में हम ये कहते थे कि यहां लिखा मैंने शेयर का प्राइस, सर शेयर का प्राइस आज कितना है, यहाँ प्राइस है पूरे, सर आज है पाँच सौ रुपए, और यह है टाइम, और मैच्योरिटी टाइम कितना है, तीन महीने, ये तीन महीने हो गए। तो वो तीन महीने बाद शेयर का प्राइस या तो कम हो सकता है या तो ज्यादा हो सकता है। It means हम कहते थे या तो छह सौ हो सकता है या तो चार सौ हो सकता है, यही बोलते थे। मैच्योरिटी को बाइनोमियल का यही एजम्पशन है कि साहब आज पाँच सौ जो प्राइस है तीन महीने बाद छह सौ भी हो सकता है, चार सौ भी हो सकता है। हालांकि ये इतना बेकार एजम्पशन है, इसको तो हम नहीं मानते, पर हमें मानना पड़ रहा है। ठीक है, ठीक है सर। हालांकि प्राइस यहां अनलिमिटेड हो सकते, बहुत सारे, कितने प्राइस हो सकते, बहुत सारे हो सकते। उसके लिए कौन सा ऑप्शन, कौन सा मॉडल पढ़ना, बीएसएम। पर बाइनोमियल ने थोड़ा सा सुधार किया, बोले देखो ये तो यूरोपियन ऑप्शन, अमेरिकन ऑप्शन क्या होता है जरा बताओ।
सर अमेरिकन ऑप्शन वो होता है जिसको आप मैच्योरिटी से पहले भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, कभी भी, एक दिन बाद भी, दो दिन बाद भी, तीन दिन बाद भी। ऐसा भी हो सकता है कि पीरियड टोटल कितना है, मान लो ये पीरियड है छह महीने, तो ऐसा भी हो सकता है कि इसको हम तीन महीने में भी एक्सरसाइज कर सकते हैं और छह महीने में भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। अब क्या करोगे बाइनोमियल मॉडल? आप बोल रहे हैं कि मैच्योरिटी को दो पॉसिबल प्राइस है, मान लो हमें तीन महीने में एक्सरसाइज करना है, तो बोले फिर एक काम करो, फिर बोले ऐसे बनेगा कि यहां दो प्राइस हो सकते हैं और फिर यहां से भी दो प्राइस हो सकते हैं। मतलब, मतलब सर बोले देखो अगर आप तीन महीने की, तो बाइनोमियल का मतलब ही है कि दो प्राइस हो सकते हैं। तो बोले फिर यहां मान के चलो कि यहां कितना हो सकता है, यहां छह सौ हो सकता है, यहां चार सौ हो सकता है, फिर यहां दो प्राइस हो सकते हैं। अगर छह सौ हुआ तो आगे दो प्राइस, चार सौ हुआ तो आगे दो प्राइस। अच्छा सर, सर तो इसको क्या नाम दिया? बोले ये है एक पीरियड और ये है दूसरा पीरियड, और इसको उन्होंने नाम दे दिया two period binomial model. Concept क्या है पहले वो समझ लो। अमेरिकन ऑप्शन में ज्यादा दिक्कत है, अमेरिकन ऑप्शन में बीच में भी तो ऑप्शन एक्सरसाइज किया जा सकता है। अगर बीच में ऑप्शन एक्सरसाइज किया जा सकता है तो आप कह रहे हो कि मैच्योरिटी पे दो पॉसिबल प्राइस है, मैच्योरिटी की बात क्यों, हम तो बीच में भी एक्सरसाइज कर सकते हैं ना कभी भी। तो बोले ठीक है यहां, तो बोले यहां भी दो पॉसिबल प्राइस हो सकते हैं। तो हमें यहां का भी आपको वैल्यू ऑफ ऑप्शन देखना पड़ेगा, मैं समझाऊंगा, धीरे से समझाऊंगा, ठीक है सर। तीन महीने में क्यों, हम तो डेढ़ महीने में भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। हाँ तो ऐसे भी कर सकते हो, तो फिर उस हिसाब से उसका नाम हो जाएगा three period binomial model. Sir हम चार बार भी तो एक्सरसाइज कभी भी कर सकते हैं ना, तो फिर मल्टी पीरियड बाइनोमियल मॉडल हमारे सिलेबस में नहीं, हमारे सिलेबस में सिर्फ टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल। पूरा पीरियड कितना है, छह महीने, उसको हमने दो पार्ट में बांट दिया, तीन महीने छह महीने। तीन महीने में भी एक्सरसाइज हो सकता है, छह महीने में भी एक्सरसाइज हो सकता है, ठीक है। हालांकि इंस्टीट्यूट ने कभी-कभी टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल बोला और यूरोपियन ऑप्शन की बात किया। खैर मैं अब वो एग्जांपल के साथ में समझाऊं। सर करना क्या होगा, करना कुछ नहीं है बच्चे, करना तो हमें वैल्यू ऑफ कॉल ही निकालना, सी जीरो या वैल्यू ऑफ पुट ही निकालना, पी जीरो निकालना, करना कुछ नहीं है। पर नाम क्या हो गया, two period binomial. Sir two period binomial model का, का मतलब समझ गए कि जो टोटल पीरियड है उसको हमें दो पार्ट में डिवाइड कर देना। पर इसके बाद काम क्या करना, क्या हुआ हम एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। यस, ध्यान से करना क्योंकि ये क्वेश्चन आएगा तो आठ नंबर आ, आ, अक्सर आए हुए अभी अभी अटेम्प्ट। तो एक क्वेश्चन, मुश्किल क्वेश्चन ले रहा हूं, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल नंबर टेन। आ, इसमें बहुत टाइम लगेगा, धीरे धीरे बात करेंगे, बहुत धीरे धीरे बात करेंगे, ठीक है जी, आराम से सुनते जाना मेरी बात को।
एक बार क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। The stock of a company is currently quoted in the market at rupees 150। मतलब सर एस दिया हुआ है क्या? यस, यहां लिख सकता हूं ना, लिख सकता हूं। एस कितना दिया है? रुपीज 150। इस एग्जाम्पल को समझ लिया ना तो क्वेश्चन आपसे यूं बन जाएगी। उसके बाद भले ब्रेक दे दूंगा, पर टाइम लगा दो, इसको समझने में टाइम लगा दो। इस एग्जाम्पल को करके दो तीन क्वेश्चन टू पीरियड खत्म करेंगे और ब्रेक ले लेंगे। एक्सरसाइज प्राइस है 150, ठीक है। The price of stock is go up or down by 10% in the next 1 year and by 15% in the second year. बाप रे बाप, क्या बोल रहा है वो? बोल रहा है कि यार जो टोटल पीरियड है वो 2 साल का है। वो समझाने की कोशिश कर, टोटल पीरियड 2 साल का है। बोले एक साल बाद जो स्टॉक का प्राइस अभी 150 रुपए दिख रहा है वो 10% से ऊपर भी हो सकता है, 10% से नीचे भी हो सकता है। और उसके एक साल बाद, बोले उसके एक साल बाद 10% से नहीं 15% से अप भी हो सकता है, डाउन भी हो सकता है। ठीक है, देखते हैं भाई क्या। रिस्क फ्री रेट कितना दे रखा है? 6%। Risk free interest rate in the economy is 6%। ठीक है, required using two step binomial model find out the price of, important है ये, 2 year American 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 American. Sir अगर यूरोपियन शब्द आ सकता इसमें तो आ ही नहीं सकता, मतलब आया हुआ है ना बच्चे। वैसे तो ये अमेरिकन के लिए ही बना, अमेरिकन ऑप्शन के लिए ही बना है टू पीरियड, पर इंस्टीट्यूट का क्या कहना, उसने तो यूरोपियन भी बोल दिया, बोले यूरोपियन से करके बताओ। चलो मैं दोनों से करके सिखाऊंगा। American put option on the company stock with strike price कितना, 170, और कौन सा ऑप्शन है पुट, मतलब कम होगा तो एक्सरसाइज। कैसे पता लग रहा है कि टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल है? ऊपर से अगर यहां नहीं भी बोलता, ऊपर से दिख रहा है कि पहले साल में बढ़ेगा कम होगा, दूसरे साल में फिर बढ़ेगा कम होगा, वहां से समझ में आ रहा है कि टू पीरियड है। तो सर इसमें हम स्टार्ट कैसे करें, गिवन करके करेंगे कि नहीं? सबसे पहला काम होगा जब भी टू पीरियड आएगा आपको बाइनोमियल ट्री बनाना पड़ेगा, ठीक है, और मेरे साथ साथ बनाना बाइनोमियल ट्री, ठीक है जी। तो अब पहला काम आपको बाइनोमियल ट्री ही बनाना पड़ेगा, उसके बिना काम नहीं चलेगा।
आ, सर इसको अमेरिकन मान के समझा रहे कि नहीं? पहले मैं यूरोपियन मान के समझाऊँगा, यूरोपियन, और फिर बात करूँगा अमेरिकन, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने, इंस्टीट्यूट आईसीएआई ने यूरोपियन ऑप्शन में भी टू पीरियड मान लिया, तो फिर मैं पहले एक अमेरिकन का क्वेश्चन करवाऊं फिर यूरोपियन का क्वेश्चन करवाऊं, नहीं, तो इसको हम क्या मान के चल रहे हैं, एज्यूम। हालाँकि उसमें क्वेश्चन में साफ-साफ लिखा कि अमेरिकन है, पर मैं यूरोपियन वाला भी आपको समझा देता हूं। तो मैं क्या कर रहा हूं, एज्यूम ऑप्शन इज यूरोपियन, ठीक है, ठीक है। और स्टेप नंबर वन में सबसे पहले बाइनोमियल ट्री ही बनानी है, चाहे अमेरिकन हो चाहे यूरोपियन। चलो बाइनोमियल ट्री बनाते हैं। ओहो, एग्जाम्पल तो मेरे पास नहीं है, कोई बात। कितना है प्राइस? 150, पहले 10% से ऊपर फिर 15% से, 150। 10% से ऊपर जाएगा तो 150 प्लस 10%, 165, और 150 माइनस 10%, 135। ठीक है, ये कब की बात है? बोले ईयर वन, फर्स्ट ईयर। और बोले सेकेंड ईयर में, सेकेंड ईयर फर्स्ट ईयर तक पहुँच गए, बोले सेकेंड ईयर में 15% से ऊपर नीचे, और 15% इसका नहीं, 15% यहाँ जो पहुंचेंगे उसका 15%। यहाँ तक बात समझ। सर ऐसा कहाँ लिखा? ऐसा मानना पड़ेगा, ऐसा ही मानेंगे पूरे, ठीक है, जहाँ पहुँचे वहाँ से 15% अप डाउन, ठीक है सर। तो फिर ये हो जाएगा, ये हो जाएगा 15%। देखते हैं 165 प्लस 15%, तो सर ये आ गया 189.75, 165 माइनस 15%, 140.25।
जनरली, जनरली अगर आ-, ये 10% से बोलता और अगले साल भी दस, 10% से बढ़ता ना, तो ये 140.25 ही आ जाता। मेरी बात समझ रहा। अगर आगे ये 10 से बढ़ा और अगले साल भी 10% से ही बढ़ता तो इसका डाउन और इसका एक जैसा होता। सर क्या कहना क्या चाहते हो? कुछ नहीं कहना चाहता, आगे समझ में आएगा। अभी तो सर दो एरो यहाँ भी खींच लेते हैं क्या, यस एक काम ये ठीक है, ठीक है सर, 135 प्लस 15%, तो सर ये आ गया 155.25, point two five है वहाँ, ठीक है, और 135 माइनस 15%, तो सर ये आ गया 114.75। कभी बाइनो में ये कब का है? ये सर सेकेंड ईयर का। कभी आपने जब आप, अ, शायद ओल्ड सिलेबस एक होता था मालूम है डिसीजन ट्री ये इंटर में कैपिटल बजटिंग में, जिन्होंने, या फिर आपने उसमें तो किया होगा यार, कहाँ था ऑपरेटिंग रिसर्च, क्यूटी बोलते थे कॉस्टिंग में, क्यूटी अब पता नहीं होता है कि नहीं, उसमें था ये। खैर क्या करना, हम तो कर रहे हैं सर। इसके बाद क्या करना है, क्या लिखना है इसके बाद भाई हमें प्रोबेबिलिटी, अब मालूम है इनका नाम दे देते हैं, इनका नामकरण कर दे, यस नोड बोला जाता है इनको, नोड बोला जाता है, नोड। इसको सर नोड 1 बोलते हैं, इसको एन वन बोल सकते हैं, नोड 1, इसको नोड 2, इसको नोड 3, इसको भी नाम दे सकते पर अभी हमें जरूरत नहीं पड़ेगी। सर क्यों जरूरत नहीं पड़ेगी, आगे समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब हमें क्या निकालना पड़ेगा, प्रोबेबिलिटी। अब प्रोबेबिलिटी कब की, यहाँ की, यहाँ की तो निकालना है, साथ में नोड 1 के लिए तो प्रोबेबिलिटी निकालना है, नोड 2 के लिए भी प्रोबेबिलिटी निकालना पड़ेगा, नोड 3 के लिए भी प्रोबेबिलिटी निकालना पड़ेगा। और सर इधर के नोड के लिए इधर आगे तो गया नहीं है ना, तो जरूरत ही नहीं, कोई 3 पीरियड थोड़ी नहीं पड़ रहा है, इसलिए मैंने यहीं तक नोड 3 तक ही बोला है, बात समझना। अगर आगे भी ऐसा लिखा रहता तो फिर मैं यहाँ नोड 4 लिखता, नोड 5 लिखता, नोड, और सबके लिए प्रोबेबिलिटी निकालता। अभी मुझे प्रोबेबिलिटी निकालना है नोड 1 के लिए, नोड 2 के लिए, नोड 3 के लिए। जनरली प्रोबेबिलिटी एक जैसी ही होती है, मेरी बात समझना। जो प्रोबेबिलिटी यहाँ निकलती वही प्रोबेबिलिटी यहाँ निकलती, वही प्रोबेबिलिटी यहाँ निकलती। अगर, अगर ऐसा लिखा रहता कि पहले साल 10% से अप डाउन होगा और दूसरे साल भी 10% से अप डाउन होगा, अगर परसेंटेज एक जैसा रहता तो प्रोबेबिलिटी भी एक जैसी निकलती। पर इस क्वेश्चन में ये जो एग्जाम्पल है, जो एग्जाम्पल बनाया गया है ना, क्वेश्चन ऐसे नहीं आते, क्वेश्चन में रेट एक ही होता है, पर इसमें मुझे बहुत कुछ समझाना है, इसी वजह से ये काम हो रहा है, ठीक है, ठीक है, ओके। आगे जब क्वेश्चन आएँगे तो मैं एक ही बार प्रोबेबिलिटी निकालूँगा, कोशिश करूँगा, ठीक है सर। तो यहाँ हो जाए, यस।
अब प्रोबेबिलिटी निकालना है तो मुझे यू डी वगैरह चाहिए। यहाँ तो कुछ यू देखो पहले साल 10% से ऊपर 1.10, 10% से कम 0.90, वो तो ऑटोमेटिक समझ में आ रहा ना यार हम लोगों को। हम हाँ सर ठीक है, तो सर करें क्या? यस, तो सबसे पहले, अ, step number 2 risk neutral probability. Probability का फॉर्मूला लिख देता हूँ एक बार, P is equal R minus D U minus D. तो सबसे पहले किसके लिए करते हैं सर? सबसे पहले नोड ए की बात कर लेते हैं। नोड ए लिखा कि नोड 1 लिखा? नोड 1, नोड 1 की बात करते हैं। P is equal to R का मतलब है rate of interest. Rate of interest कितना है भाई? 6% मतलब 1.06, और 10% से डाउन होगा मतलब 0.90। इसको मुझे डी निकालने की जरूरत नहीं, वो तो कॉमन सेंस से समझ में आ रहा। और सर 10% से बढ़ेगा मतलब 1.10 और 0.90, ठीक है जी। तो 1.10 माइनस 0.9, 1.06 माइनस 0.9 divided by M R C equal to 0.8। तो नोड 1 का तो काम हो गया। तो सर यहाँ आ जाएगा 0.80 और यहाँ आ गया 0.20। अब सर नोड 2 के लिए अब की बार 15% से अप, 15% से डाउन, और ये भी 15% से अप, 15% से डाउन, तो इस यहाँ के लिए जो प्रोबेबिलिटी आएगी यहाँ के लिए भी वही प्रोबेबिलिटी आएगी। हाँ भाई सॉरी, अब बात किसकी करेंगे हम लोग? Node 2, 2 and 3। P is equal to 1.06, 0.80 हो जाएगा, 15% 0.85 होगा भाई। 0.85 कैसे आया समझ में आ रहा ना?
divided by one point one five minus point eight five. One point one five minus point eight five M plus में डाल दिया, one point zero six minus point eight five divided में M R C equal to point seven zero. तो point seven zero, point three zero, point seven zero और पॉइंट थ्री जीरो। ठीक है, ऑप्शन कौन सा है? पुट। और एक्सरसाइज प्राइस क्या है? सर एक्सरसाइज प्राइस है 170। एक्सरसाइज प्राइस है 170 से कम होगा तो एक्सरसाइज। ठीक है, तो सर अब नामकरण कर दे क्या? यस सर, यहाँ ऑप्शन एक्सरसाइज होगा, यहाँ होगा। इसको पी यू बोलते, इसको पी पी यू, पी यू होता ना, ऐसा पी यू भी तो हो सकता है। तो सर इसको पी यू, तो इसको क्या बोल सकते हैं? पी यू यू। सर अजीब सा नाम लग रहा है, कोई बात नहीं, आप फॉर्मूले पे मत जाओ, आप कॉन्सेप्ट पे, आप, अ, पे ऑफ पे चले जाओ, ज्यादा अच्छा। तो सर फिर भी मैं, ये पी यू है तो ये पी यू यू हो जाएगा, ये पी डी है तो ये क्या हो जाएगा? पी डी डी। बाकी आप नाम ऐसे ना भी लिखो तो भी चल जाएगा। ओके, तो मैं पी ऑफ लिख रहा हूं, पी यू यू। क्या कॉल ऑप्शन, पुट ऑप्शन यहां एक्सरसाइज होगा? नहीं सर नहीं, जीरो। क्या पुट ऑप्शन यहां एक्सरसाइज होगा? इसको क्या नाम दूं सर? पी यू और फिर क्या हो गया? डी, पी यू डी। ऐसा भी कोई नाम होता है कि एक सौ सत्तर, ऐसा नाम नहीं है मानो, पर मैं आपको बता रहा हूं कि ऐसे लिख सकते हैं। और एक आध क्वेश्चन में लिखा है इंस्टीट्यूट ने ऐसे ही, इसलिए ऐसा लिखो एक सौ सत्तर minus one four zero point two five. तो सर ये आ गया twenty nine point seven five. ठीक sir, P D U, P down हुआ फिर अप हुआ, one seven zero minus one fifty five point two five. Sir ये आ गया फोर्टीन पॉइंट सेवन फाइव। और यहाँ की बात करो one seventy minus one one four point seven five, P D D T five point two five. ठीक है, हाँ बोलो।
यहां तक लिख लिया साहब? हाँ सर। अब बताओ European option maturity, European option में मान के चलो एजम्पशन है यूरोपियन ऑप्शन, क्या यूरोपियन ऑप्शन पीरियड कितना है? दो साल। क्या दो साल बाद एक्सरसाइज हो सकता है? यस। क्या एक साल में भी एक्सरसाइज हो सकता है, बीच में नहीं हो सकता? और फिर मुझे, मुझे वैल्यू अल्टीमेटली कहां की निकालनी है? नोड वन की, ये वैल्यू निकालनी है, बस बात खत्म। पर सुनो सुनो बच्चों, टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल में हमें यहां भी ऑप्शन का वैल्यू निकालना पड़ेगा, ऑप्शन का वैल्यू यहां के लिए भी निकालना पड़ेगा। आईसीएआई का प्रेजेंटेशन ऐसे ही है। वैसे तो यूरोपियन होता, अमेरिकन होता तो मैं यहां का वैल्यू निकालता, अमेरिकन होता तो मुझे यहां भी चेक करना पड़ता ना कि यहां भी एक्सरसाइज होगा। पर यूरोपियन ऑप्शन में आप बीच में एक्सरसाइज भले ही नहीं कर सकते, पर यहां का वैल्यू निकालना, निकालना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। Zero into point seven, twenty nine point seven five into point three divided by one point zero six, present value तो निकाल रहा हूं। और यहां की बात करो fourteen point seven five into point seven, हाँ बोलो, फिफ्टी फाइव पॉइंट टू फाइव का भी पे ऑफ हो सकता है, उसकी प्रोबेबिलिटी है पॉइंट थ्री और उसका प्रेजेंट वैल्यू यहां तक के लिए, और फिर यहां जो आएगा उसका प्रेजेंट वैल्यू यहां के लिए। इट मीन सर हमें दो बार डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा। यस, पहले दो साल से एक साल और फिर एक साल से आज, इतनी सी बात है और कुछ नहीं। ठीक है सर, तो निकाले क्या? यस, मैं सीधा कर रहा हूं। पॉइंट नंबर, स्टेप नंबर कौन सा होगा सर? सर स्टेप नंबर वन में कर लिया, स्टेप नंबर टू में शायद आपने प्रोबेबिलिटी निकाला था, शायद प्रोबेबिलिटी इधर निकला है क्या? बड़े सारे पेज ले लिए। Step number one, step number two, अब आ जाते हैं step number three, value of put option. Sir formula लिखना है क्या? मैं कोई फॉर्मूला नहीं लिख रहा, बस अलग अलग नोट के लिए आपको निकालना पड़ेगा। तो सबसे पहले किस नोट के लिए हम निकालें? सबसे पहले जो निकाल रहे हैं हम कौन से नोट के लिए? नोड टू के लिए। नोट टू के लिए वैल्यू निकाल रहे हैं। तो सर इसको आप क्या नाम दोगे? इसको पी वन भी नाम दे सकते हैं, पर मैं सीधा लिखता हूं भाई, और कौन इतना झंझट, नाम में तो हम परेशान हो गए। सीधा value of put at note two, ऐसे लिख देता हूं, टेंशन खत्म। ये सबसे अच्छा तरीका है। बोलो भाई क्या क्या हो सकता है। जीरो इंटू पॉइंट सेवन और twenty nine point seven five into point three, zero into point seven, twenty nine point कितना था, सेवन फाइव इंटू पॉइंट थ्री और डिवाइड किससे हो जाएगा, वन पॉइंट जीरो सिक्स। तो twenty nine point seven five into point three divided by one point zero six. तो बोलो कितना आ गया सर, ये आ गया, फिर से देख लूँ क्या, twenty nine point seven five into point three divided by one point zero six, yes eight point four two. Sir इसका क्या करेंगे, क्या करेंगे, अभी रुक जाओ मैं समझाऊंगा क्या करेंगे, ठीक है जी। अब किसकी बात करेंगे सर, इसके बाद अब बात करेंगे नोट थ्री के लिए। Value of put at note three is equal to fourteen point seven five और fifty five point two five, fourteen point seven five, fourteen point seven five into point seven plus क्या था यार, fifty five point two five, fifty five point two five into point three और डिवाइड किससे कर देंगे हम, वन पॉइंट जीरो सिक्स। तो fourteen point seven five into point seven M plus और fifty five point two five into point three M plus M R C divided by one point zero six. तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव पॉइंट थ्री एट, ठीक है, यहाँ तक एट पॉइंट फोर टू, एक बार सब फिर से चेक कर लो, ट्वेंटी 5.38, 8.42 और 25.38। तो यहाँ का पे ऑफ, यहाँ वैल्यू है 8.42 और इस नोट पर वैल्यू आई 25.38, 25.38। ठीक, हाँ बोलो, ये वैल्यू निकालना पड़ेगा आपको। क्यों निकालना है? जैसे ही मैं अमेरिकन समझाने जाऊंगा ना बात समझ में। अभी मैं क्या एज्यूम कर रहा हूं कि जो ऑप्शन है वो यूरोपियन है। अब एक बात बताओ, यहां जो वैल्यू, यहां से जो वैल्यू आई वो आई 8.42, यहां तो एक्सरसाइज कर ही नहीं सकते, और यहां कितनी आई 25.38। 8.42 की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.8, और 25.38 की प्रोबेबिलिटी कितनी है? 0.2। और ए, तो इसका यहां का वैल्यू तो निकाल ही सकते हो। कैसे निकालोगे? 8.42 इंटू 0.8 और 25.38 इंटू 0.2 डिवाइडेड बाय 1.06, तो यहां की वैल्यू हो जाएगी। इट मीन्स सर जो काम हम एक बार में कर रहे थे वो अब हमें दो बार में करना पड़ेगा। यस सर, हम ऐसा नहीं कर सकते थे क्या? Zero into point seven into point eight नहीं कर सकते बेटे। प्रोबेबिलिटी का आप बहुत ज्यादा आपको नॉलेज नहीं है और मैं नॉलेज देना भी नहीं चाहता। जॉइंट प्रोबेबिलिटी थी, क्यूमुलेटिव प्रोबेबिलिटी थी, परेशान हो जाओगे ना। तो भाई धीरे धीरे करो, यहां से यहां पहुंचो, यहां से यहां पहुंचो, समस्या क्या है आपको? और करना ही पड़ेगा, ऐसा डायरेक्ट शॉर्टकट का कोई नंबर भी नहीं है। ठीक है, तो अब नोड वन के लिए निकालते हैं, तो नोड वन के लिए निकाल लेते हैं, कोई देख पॉइंट एट और पॉइंट टू है। अब किसकी बात करें? नोड वन जो हमको चाहिए आज की वैल्यू, ये एक साल बाद की थी, अब आज की value node one. Value put today is equal to 8.42 into 0.8 plus 25.38 into 0.2 divided by 1.06. तो सर ओहो 8.42 into 0.8 m plus 25.38 into 0.2 m plus MRC divided by 1.06. तो सर ये आ गया 11.14।
11.14। हालांकि 170 माइनस 150 इंट्रिंसिक वैल्यू कितना है, रुपीस 20। और कभी भी प्रीमियम या value of option intrinsic value से ज्यादा ही होता है, नहीं तो आर्बिट्रेज हो जाता है। सर कैसे होगा वो बताऊंगा। हालांकि यहां मुझसे बोले वैल्यू ऑफ ऑप्शन कितना, तो मैं बोलूंगा 20 रुपया, उससे कम तो बनता ही नहीं है। प्रीमियम का अमाउंट 20 रुपए से ज्यादा ही होगा। तो ये जो निकला है मैथमेटिकली गलत निकला है। अगर मुझसे बोलेगा कि दोनों में से कौन सा हायर है, मैं कहूंगा 20। याद रख लो, कभी भी वैल्यू, कभी भी ऑप्शन का जो प्रीमियम है वो इंट्रिंसिक वैल्यू से ज्यादा ही होगा, ठीक है। और अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूंगा, मुझे टाइम दे दीजिए। अब मैं ऑप्शन को जो है वो कौन सा मान रहा हूं, अमेरिकन। सुनना ध्यान से। अब मैं बो-, वापस इस क्वेश्चन को नहीं करना चाहता, वापस नहीं करना चाहता। अगर ये यूरोपियन नहीं होता, ये अमेरिकन होता, तो मैं इसको बस इसको ग्रीन में कर देता हूं। ग्रीन में समझ में आएगा, आपको दिखेगा ना ग्रीन में? यस सर, दिख जाएगा ग्रीन। पता नहीं भाई, तो ग्रीन को छोड़ो, पिंक में, पिंक और रेड एक जैसा दिखता ना, ये दिक्कत। ये वाला कलर उठाता हूँ। हाँ सर ये ठीक है, इसमें देखिएगा। अब सुनना ध्यान से, सुनो सर, पानी पी लो पहले आप। हम्म, अमेरिकन ऑप्शन है तो दिक्कत है भाई, यूरोपियन है तो बात बन गई, अमेरिकन है तो क्या होता। सुनोगे सुनोगे बच्चों ध्यान से, अमेरिकन होता तो सर, अमेरिकन होता तो क्या प्रोबेबिलिटी यही निकलती? यस सर। पे ऑफ भी यही निकलता है? यस सर। उसका ये यही आता है? यस। बस अमेरिकन में खास बात क्या सुनना, क्या अमेरिकन ऑप्शन यहां भी एक्सरसाइज किया जा सकता है? यस। और यहां इंट्रिंसिक वैल्यू कितना है, बस इतना बता दो। इंट्रिंसिक वैल्यू यहां, क्योंकि यहां भी तो एक्सरसाइज किया जा सकता है ना। इंट्रिंसिक वैल्यू 170 माइनस 165, 170 माइनस 165 कितना रुपए है? 5 रुपए। ऑप्शन अगर यही एक्सरसाइज करना है तो 170 माइनस 165 5 रुपए है इंट्रिंसिक वैल्यू, ठीक है। और ऑप्शन का वैल्यू कभी भी इंट्रिंसिक वैल्यू से ज्यादा होना चाहिए और ज्यादा है। अगर ज्यादा नहीं होता तो, अगर ज्यादा नहीं होता तो मैं फिर से बोल रहा हूं कि इंट्रिंसिक, एक बात कसम खा लो कि वैल्यू ऑफ ऑप्शन कभी भी इंट्रिंसिक वैल्यू के बराबर या उससे ज्यादा ही होगा, नहीं तो आर्बिट्रेज है। सर ये बार बार आप बोलते हो नहीं तो आर्बिट्रेज हो जाता, नहीं तो कहना क्या चाहते हो, अभी क्या कहना चाहता हूं समझाता हूं।
क्या यहाँ भी ऑप्शन एक्सरसाइज किया जा सकता है? यस। तो चलो इंट्रिंसिक वैल्यू, क्योंकि ऑप्शन कौन सा है? अमेरिकन। तो सर इंट्रिंसिक वैल्यू कितना आएगा यहाँ? यहाँ जगह नहीं है सर, कहीं और लिखो, यहाँ लिखता इंट्रिंसिक वैल्यू 170 माइनस 135, पैंतीस रुपए। ओहो, 35 इंट्रिंसिक वैल्यू है, जबकि वैल्यू कितनी है? 25। अब यहाँ कॉन्फ्लिक्ट आ गया। अब सुनना, मैं यही तो लाना चाहता था इस क्वेश्चन के थ्रू। अब सुनोगे ध्यान से, ऑप्शन का वैल्यू क्या 25.38 हो सकता है? नहीं हो सकता, क्योंकि इंट्रिंसिक वैल्यू कितना है? 35, 35, और ऑप्शन का वैल्यू इंट्रिंसिक वैल्यू के बराबर या उससे ज्यादा ही होगा, उससे कम हो ही नहीं सकता। सवाल बस इतना है, क्यों नहीं हो सकता? तो सुनोगे ध्यान से, इस सिचुएशन में क्या किया जा सकता है? इस सिचुएशन में आप ऑप्शन खरीद लो, आप यहाँ, यहाँ खड़े हो, यहाँ ऑप्शन की वैल्यू, यहाँ खड़े हो, ये इस यहाँ ऑप्शन की वैल्यू कितनी आपके हिसाब से, प्रीमियम का अमाउंट कितना, ऑप्शन की वैल्यू मतलब प्रीमियम का अमाउंट सर पच्चीस रुपए अड़तीस पैसे, ठीक है। आज की बात करो, आज मार्केट प्राइस कितना है? 135। एक्सरसाइज प्राइस कितना है? 170। 170 से नीचे जाएगा तो एक्सरसाइज। तो फिर इस कंडीशन में अगर मैं यहाँ खड़ा होता तो मैं क्या करता? सुनना, मैं यहाँ खड़ा हूं, कहां? इस पॉइंट पे खड़ा हूं, और मैं सोच रहा हूं यार आज प्रीमियम, ऑप्शन का वैल्यू मतलब प्रीमियम, आज प्रीमियम का अमाउंट है पच्चीस रुपए, अड़तीस पैसे में इग्नोर करूं, पच्चीस रुपए, और आज ही मैं अगर एक्सरसाइज करूं तो मुझे फायदा है पैंतीस रुपए का। तो सर ऑप्शन खरीदो आज ही, कितने का? पच्चीस का, और आज की आज ही एक्सरसाइज कर दो, क्योंकि अमेरिकन है, अभी की अभी एक्सरसाइज कर सकते हैं, और अभी की अभी एक्सरसाइज करूंगा, करूंगा तो एक सौ सत्तर माइनस एक सौ सत्तर माइनस एक सौ पैंतीस, बोलो कितने का? एक सौ सत्तर, पैंतीस रुपए का पे ऑफ मिल जाएगा। पच्चीस रुपए का मैं ऑप्शन खरीदता हूं, ये लो ऑप्शन खरीदा, पच्चीस रुपया दिया, ऑप्शन आया, आज ही एक्सरसाइज किया, कितने का पे ऑफ पुट ऑप्शन है? बोलो पुट ऑप्शन एक सौ सत्तर से कम हो गया, एक सौ पैंतीस, पैंतीस का फायदा, पैंतीस मिल जाएगा आज ही। बोलो कितने का फायदा हो जाएगा? दस रुपए का फायदा। क्या ये फायदा पक्का है? पक्का भाई, अभी की अभी दो मिनट में काम हो रहा, पक्का है। क्या आर्बिट्रेज है? यस, इसको बोलते हैं आर्बिट्रेज। तो इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूं कि इस कंडीशन में धीरे धीरे अगर मैं, मैं खरीदने का सोच रहा हूं तो दुनिया भर के तो लोग होंगे, हाँ, और दुनिया भर के लोग खरीदने का सोचेंगे, मैं थोड़ी इंटेलिजेंट हूं, और भी तो लोग इंटेलिजेंट हैं, तो वो भी खरीदेंगे, वो भी खरीदेंगे, और धीरे धीरे ये वैल्यू क्या हो जाएगी, धीरे धीरे वैल्यू पैंतीस रुपए हो जाएगी या उससे ज्यादा हो जाएगी। इसलिए हमेशा मान के चलो, हमेशा मान के चलो कि ऑप्शन की जो वैल्यू निकाल रहे हो अगर वो इंट्रिंसिक वैल्यू से कम आ रहा है तो वो गलत है, आपको इंट्रिंसिक वैल्यू ही उठाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप यहां एक्सरसाइज कर सकते हो, अमेरिकन है।
सर कहना क्या चाहते हो? कहना बस इतना चाहता हूं कि अगर ये अमेरिका यूरोपियन होता तो यहां एक्सरसाइज करता ही नहीं, मैं इंट्रिंसिक वैल्यू निकालता ही नहीं, ना तो मैंने निकाला, पर अमेरिकन है तो मैंने इंट्रिंसिक वैल्यू निकाला और मुझे कंपैरिजन करना पड़ेगा कि ऑप्शन की वैल्यू कितनी। यहां देखो, यहां क्या इंट्रिंसिक वैल्यू 5 उससे ज्यादा है तो हम मैं यही वाली वैल्यू उठाऊंगा, ये वाली। पर यहां की बात करो, यहां कौन सा हायर है, इन दोनों में से हायर देखूंगा, हायर ये है, इन दोनों में हायर कौन सा है, ये तो मैं यहां 35 उठाऊंगा। क्यों उठाऊंगा मैंने बता, क्योंकि थर्टी फाइव के उससे ज्यादा ही होना चाहिए। ठीक है सर, और फिर इसको मैं प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दूंगा और वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकालूंगा। बस अमेरिकन ऑप्शन में आपको स्पेशल ध्यान देना पड़ेगा, आपको हर नोट पे कंपेयर करना पड़ेगा इंट्रिंसिक वैल्यू से, इंट्रिंसिक वैल्यू से, और जो भी हायर है उसको लेकर यहां प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा, और कुछ नहीं। ठीक है, तो अमेरिकन ऑप्शन के हिसाब से भी मैं काम कर देता हूं। वैल्यू ऑफ ऑप्शन अगर होता अमेरिकन ऑप्शन, तो सबसे पहले बात करते हैं नोड 1 की। नोड वन, नोड वन में आपने ऑलरेडी कितना निकाला है वैल्यू, अच्छा यहीं तो मिल जाएगा अपने को, ये नोड, सॉरी नोड 2 की बात करते, नोड 2 आपने वैल्यू ऑफ ऑप्शन निकाला हुआ है, ऑलरेडी निकाला हुआ, कितना निकाला था 8.42, और साथ में intrinsic value at node 2 कितना आ गया rupees five. Value of option is higher of about two, about two का मतलब ये दोनों में से, that is rupees eight point four two. ठीक है, ऐसी किसकी बात करेंगे हम, ऐसे ही नोट थ्री की बात करेंगे। तो थोड़ा सा मुश्किल लग रहा, मुश्किल है ना बेटे। Value of option is equal to rupees कितना निकला था यहाँ, तो twenty five point three eight और intrinsic value at note three rupees thirty five. Hence value of option at note 3 is rupees 35, क्योंकि हायर है। रीजन क्या है, value of option can not be less than intrinsic value. ठीक, इंट्रिंसिक वैल्यू से कम हो ही नहीं सकता, इसलिए हमें क्या लेना पड़ा, 35। अब बात किसकी करेंगे, अब फाइनल बात कर लेते हैं नोट वन की। Value of put is equal to 8.42 into point eight plus, जो पहले हम 25.38 ले रहे थे ना, उसकी जगह आप क्या लेंगे, 35।
into point two divided by क्या आ जाएगा 1.06, 8.42 into point eight M plus thirty five into point two M plus M R C divided by 1.06। Answer आ गया रुपीज 12.96। और पहले वाले में कितना आंसर आया था सर? इसमें आया था 11.14। सोच के बताना ऑप्शन की वैल्यू किसमें ज्यादा आएगी, अमेरिकन की यूरोपियन? जनरली किसमें ज्यादा आएगी सर? अमेरिकन में, क्योंकि अमेरिकन में बीच में एक्सरसाइज कर सकते हैं और उसका इंट्रिंसिक वैल्यू हमको देखना पड़ेगा। ये तो मैंने आपको पहली क्लास में बोला था, याद करो। Value of option, American option में प्रीमियम का अमाउंट ज्यादा होता है। ठीक है, तो सर क्या यहाँ हम इंट्रिंसिक वैल्यू से कंपैरिजन नहीं करेंगे? यहाँ तो पक्का करेंगे। ठीक है, यूरोपियन में हालाँकि आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते हो शुरू में, लेकिन अमेरिकन में तो आज खरीद के आज ही एक्सरसाइज कर सकते हैं। और यहाँ इंट्रिंसिक वैल्यू कितनी थी? 170 माइनस 150 रुपीज ट्वेंटी। तो फाइनली ट्वेंटी, दैट्स इट, खत्म। ठीक है जी, हाँ बोलो। हालाँकि मैं भी जानता हूँ इतना बड़ा क्वेश्चन नहीं आता है, और टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल अगर स्पेशली अगर किसी के लिए बना है तो वो बना है अमेरिकन के लिए, अमेरिकन ऑप्शंस के लिए ही बना है। बाकी, अ, यूरोपियन में तो कुछ करना ही नहीं है, यहाँ तक पहुँचना है, यहाँ से यहाँ तक पहुँचना है। ठीक है, तो सर इतना बड़ा एग्जाम्पल नहीं आता साहब, नहीं आता 100% सर। और कर ले क्या? हाँ अब क्वेश्चन बना लेते हैं, नहीं तो भूल जाएँगे। सर अगर एग्जाम में क्वेश्चन में कुछ नहीं लिखा है कि अमेरिकन की यूरोपियन, तो फिर, तो फिर क्या हम एज्यूम करना पड़ेगा? हाँ, और क्या एज्यूम करना पड़ेगा सर? दिल कह रहा है अमेरिकन, क्योंकि उसी के लिए तो टू पीरियड। गलत बात है, हमारे एजम्पशन से काम नहीं बनता। आईसीएआई ने क्या एज्यूम कर रखा? आईसीएआई ने एज्यूम कर रखा है कि अगर कुछ ना लिखा है तो यूरोपियन।
पूरा कॉन्सेप्ट ही बेकार हो गया। अगर मेरा पढ़ाने का पूरा उद्देश्य ही खत्म हो गया, दिक्कत यही है। पर क्या करें, वैसे तो अगर मेरा दिल कह रहा कि अगर कुछ ना बोले तो अमेरिकन एज्यूम करेंगे, पर मेरे बोलने से काम नहीं चलेगा। कुछ ना बोला है तो यूरोपियन एज्यूम करो, बात करो, ठीक है। मतलब बीच में एक्सरसाइज कर नहीं सकते। तो क्या इंट्रिंसिक वैल्यू से कंपेयर करने की जरूरत पड़ेगी? नहीं। लिख लेना कॉपी में, अगर क्वेश्चन साइलेंट है तो कौन सा यूरोपियन ऑप्शन एज्यूम करेंगे। सर इसमें लिखवाओ ना बेटे, थ्योरी बहुत ज्यादा मत लिखो, मेरी क्लासेस है, टू व्यूज है, अनलिमिटेड वैलिडिटी है, और क्या चाहिए आपको, दो बार देख लेना, क्या दिक्कत है। पर लिख लो अपनी कॉपी में, खुद से तो लिख सकते हो, कुछ नहीं बोला है तो यूरोपियन। बहुत हो गया, क्वेश्चन बनाएंगे हम लोग। सर पहले क्वेश्चन कौन सा वाला बनाते हैं, पहले, पहले थोड़ा सा सिंपल वाला क्वेश्चन बना लेते हैं। ये वाला क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आ जाइए। पहले मैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करवा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर इलेवन की जगह, ठीक है सर। पढ़ो क्वेश्चन, चलो तैयार है, एक बार मैं पढ़ दूं। सर क्वेश्चन कहाँ का है? क्वेश्चन देखिए रहा कहाँ है डला हुआ, कहाँ है स्टडी मटेरियल, न्यू सिलेबस और पीएम। ठीक है, कंसीडर है टू ईयर, टू ईयर ये इंपॉर्टेंट है। Call option, call option, call option, call option, call option, price बढ़ेगा, स्ट्राइक प्राइस है फिफ्टी, मतलब फिफ्टी से ऊपर। On stock the current price which is also fifty, यहां बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसमें फिफ्टी ही स्टॉक का प्राइस है और फिफ्टी ही एक्सरसाइज प्राइस है, ठीक। Assume that there are two time period of one year, मतलब व-, पहले एक साल और फिर एक साल बाद। In each year the stock price may move up और down by equal percentage of twenty percent. मैं आपसे ये तो बोल रहा था, पहले साल भी ट्वेंटी परसेंट से अप डाउन, दूसरे साल भी ट्वेंटी परसेंट से अप डाउन, मतलब सर प्रोबेबिलिटी एक ही बार निकालना पड़ेगा। Yes. Using binomial option model calculate the probability of price moving up and down. निकालेंगे प्रोबेबिलिटी में तो हम एक्सपर्ट है। ड्रॉ करना है two step binomial tree, binomial tree भी हम ड्रॉ कर लेंगे। देखा ना, मैंने कहा था ना पूछेगा, यहां पूछ लिया। और साथ में क्या है, पे ऑफ भी निकालना है at each note, pay off भी निकालना है। और ऑप्शन का वैल्यू बोले ना बोले वो तो हम निकाल ही लेंगे। इसमें कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी, कुछ ऑप्शन का वैल्यू नहीं बोला पर निकाल लेंगे। भाई साहब कौन सा ऑप्शन है, कहीं अमेरिकन शब्द लिखा है क्या? नहीं, तो क्या एज्यूम करेंगे, यूरोपियन। तो sir European, it is assume that the option is European, ऐसा लिखना पड़ेगा कि नहीं? क्योंकि इंस्टीट्यूट ने, अगर आप अमेरिकन ऑप्शन एज्यूम करें तो शायद लिख लेना चाहिए, पर मत लिखो, अमेरिकन बोलेगा तो करेंगे, नहीं तो यूरोपियन है ही, और उसमें लिखने की भी जरूरत नहीं। सर सबसे पहला काम क्या रहा? सबसे पहला काम रहा बाइनोमियल ट्री, उसके बिना काम नहीं होगा। काम करें, यस, मेरे पास क्वेश्चन है, क्या है? तो पहला काम क्या करेंगे, बाइनोमियल ट्री। आज प्राइस कितना है सर? सर आज प्राइस है पचास रुपये। कितना कितना हो सकता है? ट्वेंटी परसेंट अप, पचास प्लस ट्वेंटी परसेंट, पचास प्लस ट्वेंटी परसेंट सिक्सटी, पचास माइनस ट्वेंटी परसेंट फोर्टी। ये कब की बात है सर? ये ईयर वन की बात है। सर ये क्यों मिलाया है? मैंने कहा था ना ये मिल जाएगा। अभी देखो ना, मैं आपको समझा। Sixty plus twenty percent fifty two, sixty minus twenty percent forty eight, forty plus twenty percent forty eight. Sir वो तो आएगा ना सर, यहाँ भी इक्वल परसेंटेज से बढ़ा, यहाँ भी इक्वल, ऐसा ही आएगा जनरली, ऐसा कभी नहीं आएगा। बाई चांस ही कभी ऐसा होगा कि यहाँ दस परसेंट से बढ़ा और अगले साल पंद्रह परसेंट, जैसे हमने एग्जाम्पल में किया था, ऐसा नहीं होता। सर ये ज्यादा आसान है, हाँ ना भाई, ये भी लिख ले क्या, forty minus twenty percent sir thirty two. Sir नामकरण कर दे, यस, इसको बोल रहे हैं हम नोट वन, इसको बोल रहे हैं हम नोट टू, इसको बोल रहे हैं हम नोट थ्री, आगे वाला हम नाम लेंगे। ठीक है सर, यहाँ तक हो गया। दूसरा क्या, प्रोबेबिलिटी निकालने की, यस प्रोबेबिलिटी। और प्रोबेबिलिटी अब सब में एक ही निकलेगा, ठीक है, तो फॉर्मूला जरूर लिखेंगे प्रोबेबिलिटी का, P is equal to R minus D divided by U minus D. R की भर जरूरत पड़ेगी हम लोगों को। अच्छा मेरे पास तो क्वेश्चन है, रिस्क फ्री है सिक्स परसेंट, इसमें भी सिक्स परसेंट है, तो एक साल का है तो वन पॉइंट जीरो सिक्स ले लेते सीधा, one point zero six, twenty percent से डाउन मतलब पॉइंट एट, divided by 1.20 minus 0.8, 1.20 minus 0.8 M plus में डाला, 1.06 minus 0.8 divided by M R C equal to 0.65। ये, ये हो गया 0.65, 0.35, 0.65, 0.35, 0.65 और 0.35। तो समझ रहे हो जो एग्जाम्पल मैंने दिया था ना वो सबसे सबसे मुश्किल एग्जाम्पल था, ठीक है। क्वेश्चन तो बड़े आसान है। अब कौन सा ऑप्शन है भाई साहब? सर जी कॉल ऑप्शन है शायद, और एक स्ट्राइक प्राइस है 50। कॉल है तो सर इसको क्या नाम दो? सी यू यू। तो सर ऐसा कोई नाम तो नहीं लिखा है इसमें, नाम नहीं लिखा ना, आप भी मत लिखो ना, आप पे ऑफ निकालो सीधा। सर इसको सी यू डी बोल सकते हैं क्या? Yes, C D D, C D U भी बोल सकते हैं, जो बोलना हो। तो इसको मैं दाम मेरा सी डी डी। और इधर का कुछ निकालना है, पे ऑफ नहीं निकालना, पूछो क्यों, पूछो क्यों, पूछो क्यों, पूछो क्यों। चलो सीधा सीधा निकालता हूँ। 72, 50 से ऊपर, तो 72 माइनस 50 तो क्या आ गया है 22। यहाँ क्या हो जाएगा 0, और यहाँ भी क्या हो जाएगा 0। वैसे pay off at each node बोला है, नहीं निकालने की जरूरत ही नहीं, ठीक है। क्या इस नोड के लिए पे ऑफ मतलब क्या वैल्यू निकाल सकते हो कि सर? यस सर निकाल सकते हैं, नोड 2 के लिए, नोड 3 के लिए। पहले काम करते हैं third value of option at each node. तो पहले किसके लिए? Node 2, value is equal बाईस into point six five plus zero into point three five divided by one point zero six, twenty two into point six five divided by one point zero six. तो सर ये 13.49 आ गया।
तो साहब यहाँ आ गया, इसको बॉक्स में बना देना चाहिए, बॉक्स बना के लिखना चाहिए। ये लो, उसने बोला ना हर नोट पे बना होता है, सब बॉक्स बना देते हैं ना तो आसा अच्छा लगता है थोड़ा सा। ठीक है सर, यहाँ भी बॉक्स बना दे, thirteen point four nine, thirteen point four nine यहाँ का पे ऑफ, और यहाँ का दिख रहा है zero into point six five, zero into point three five, तो जीरो ही है नोड थ्री का। अब बात किसकी करना है, last node one, value is equal to thirteen point four nine into point six five plus zero into point three five divided by one point zero six. Thirteen point four nine into point six five divided by one point zero six, तो सर आंसर आ गया eight point two seven two. Sir यहाँ के लिए आंसर है eight point two seven two. Sir intrinsic value से वैसे कंपैरिजन करना नहीं चाहिए, अगर आप, अ, यूरोपियन मान रहे हो, अमेरिकन मानते हो तो भी पचास माइनस पचास जीरो हो रहा है। ठीक है जी, तो ये था क्वेश्चन। और क्या बहुत ज्यादा मुश्किल लग रहा है भाई? देखो यार, एस सी ए फाइनल में तो थोड़ी मुश्किल तो आनी है, इसके लिए तो आपको तैयार रहना पड़ेगा। ठीक है सर, जाते जाते एक क्वेश्चन और कर ले, क्या एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, ठीक है, अब फिर ब्रेक ले लेते हैं, फिर कुछ नया कॉन्सेप्ट होगा। ये वाला क्वेश्चन नंबर इलेवन की मैं बात करूं, क्वेश्चन नंबर इलेवन एग्जाम में आया होगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन हल्के में मत लीजिएगा साहब जी। क्वेश्चन नंबर इलेवन में खास बात यह है कि ये जो बाइनोमियल ट्री दिया हुआ है, ये क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन में ही दिया हुआ था, क्वेश्चन के साथ। देखो अच्छे से कितना ईयर दे रखा, अगर यहाँ की बात करो तो क्या दे रखा है, two year three for a share of stock in ABC limited is as follows. आज प्राइस कितना है हंड्रेड, कितना हो सकता है, ये नोट टू दिया एक सौ आठ और यहाँ कितना है नाइन्टी फाइव, मेरे ख्याल से दिख रहा होगा, नहीं तो आपकी बुक में तो होगा ही। सेकेंड ईयर में क्या देखा एक सौ सोलह पॉइंट सिक्स पर एक सौ दो पॉइंट सिक्स जीरो नाइन्टी पॉइंट टू फाइव। ये नहीं बताया कि कितने से बढ़ा कितने से, वैसे तो हम कैलकुलेटर से कर सकते हैं पर हम यू और डी निकाल लेंगे।
आगे क्या बोल रहा है, ध्यान देना भाई साहब, ध्यान देना, अमेरिकन कॉल ऑप्शन है भाई, कॉल ऑप्शन। और कौन सा अमेरिकन? क्या अब आपको इंट्रिंसिक वैल्यू से कंपेयर करना पड़ेगा? Yes. On the stock of ABC limited with strike price कितना दे रखा है? 98। यहां लिख लेता हूं भाई, एक्सरसाइज प्राइस है 98 और ऑप्शन है कॉल, तो 98 से ऊपर जाएगा तो exercise. The current price of stock है 100, ठीक है। रिस्क फ्री है 5% per annum with a continuously compounding और उसका फैक्टर दे रखा 1.05127। Assume two time period of 1 year each, ठीक है। यूजिंग द बाइनोमियल मॉडल, एक तो आपको निकालना है प्रोबेबिलिटी और क्या निकालना expected pay off at each node N one, N two, N three, rounded off करना up to 2 decimal points. और एग्जाम में आया था नवंबर 2020 में, अभी क्या चल रहा है 22, ठीक है। तो सबसे पहले क्या अब हमें बाइनोमियल ट्री बनाने की जरूरत है? वैसे तो क्वेश्चन पेपर में दे रखा बाइनोमियल ट्री, उसी में लिख देंगे। इस पर सवाल एक है ना, क्वेश्चन पेपर तो आप घर ले जाओगे, क्वेश्चन पेपर तो घर लेकर आ जाओगे, तो सर क्या करना पड़ेगा, बनाओ बाइनोमियल ट्री, उसके बिना काम नहीं चलेगा। ये मतलब बाइनोमियल ट्री कैसे बनाए सर, कॉपी पेस्ट करो ना, क्वेश्चन पेपर दिख रहा है उसी से कॉपी पेस्ट करो सबके सब, ठीक है। फटाफट से करो बेटे, टाइम नहीं है मेरे पास, जल्दी जल्दी कॉपी पेस्ट कीजिए। मतलब सर यही वाला उठाकर लिखना है? हाँ ना भाई यही वाला सर मांगा तो नहीं पर हमें बनाना है भाई, बनाना है, हमें पे ऑफ दिखाना पड़ेगा ना यार, ठीक है सर। हाँ जी हो गया, टाइम नहीं है मेरे पास। बाइनोमियल ट्री बन गए सब लोगों का, जल्दी जल्दी चलो साहब। चलो मैं मान के चल रहा हूँ हो गया, और जिनका नहीं हुआ वो पाउस कीजिए वीडियो और बनाइए, ठीक है जी। पाउस करने का काउंटिंग नहीं होगी मुझे ऐसा लगता है, बाकी वो सॉफ्टवेयर वाले जाने। सर अब क्या करना है, पहला काम है साहब प्रोबेबिलिटी निकालना, और प्रोबेबिलिटी के लिए सबसे पहले मुझे क्या-क्या चीज लगेगा, पहले मैं देख लेता हूँ एक ही, सुना ध्यान से, बना लिया है ना तो अब सुनोगे, सुनोगे, बहुत हो गया। अब इधर ध्यान दे दो, इधर मैं देख लेता हूँ एक ही परसेंटेज से बढ़ रहा है तो एक ही बार प्रोबेबिलिटी निकलेगी, अगर यहाँ अलग परसेंटेज से बढ़ रहा है और यहाँ अलग परसेंटेज से बढ़ रहा है तो भैया प्रोबेबिलिटी फिर हर नोट का निकालना पड़ेगा। और ये फिर एक बार देख लेता हूँ, 108 डिवाइडेड बाय 100, 1.08 और 116.64 डिवाइडेड बाय 108, 1.0, 8% से बढ़ता है, गिरता भी 8% से ही होगा। तो 95 डिवाइडेड बाय 100, 5% से गिर रहा है। अच्छा ये भी देख लेता हूँ, 102.60 डिवाइडेड बाय 95, 8% से बढ़ रहा है। और सर 90.25 डिवाइडेड बाय 95, वो क्या आ रहा है सुनो, 8% से बढ़ रहा है पर गिर रहा है 5% से। तो सर प्रोबेबिलिटी बेटे यहाँ के लिए भी यू की बात करो तो 1.08 ही आएगा और डाउन की बात करो तो 0.95 ही आएगा, ठीक है। तो प्रोबेबिलिटी सबकी एक जैसी निकलेगी, बस याद रखना बढ़ेगा 8 से गिरेगा। चलो सर काम करेगी, सबसे पहले काम क्या करे, मैं यहीं लिख लेता हूँ ना चीज। गिवन, सबसे पहले गिवन, स्टेप नंबर 1। मेरे ख्याल से बाइनोमियल ट्री बन गया होगा सर, यहाँ लिखोगे तो फिर बाइनोमियल ट्री बनाना है, ठीक। अब उसके बाद लिखोगे स्टेप नंबर 1, गिवन। गिवन में एक तो चाहिए हमको एस, एस कितना रुपए, 100, ठीक है। उसके बाद हमको क्या चाहिए, अब, अब, अब हमको नहीं मालूम ना, परसेंटेज नहीं दिया इस बार, नहीं दिया तो भी कोई दिक्कत नहीं। हम क्या निकालेंगे, यू 108 डिवाइडेड बाय 100, और हर नोट का उतना ही आ रहा है, 108 डिवाइडेड बाय 100, 1.08। सर एक क्वेश्चन पूछे सर, मान लो यहाँ 8% से बढ़ा, यहाँ कुछ और से होता तो फिर मैं प्रोबेबिलिटी निकालता, नोड ए के लिए अलग यू निकलता, नोड 2 के लिए अलग यू निकलता, नोड 3 के लिए अलग यू निकलता, बात समझ, और डी अलग निकलता। ओके, याद करो मैंने एग्जाम्पल में करवाया था ना, अलग अलग प्रोबेबिलिटी अलग अलग ऐसे करना पड़ता, पर ऐसा नहीं दिया है तो क्यों बेकार में हम टाइम बात। Sir D 95 divided by 100, point nine five, R, R का कंटिन्यूसली कंपाउंडिंग वाला दे रखा है शायद उसने, ये, ये बोला ये यूज करना, 1.05127, 1.05127, ठीक है जी, हाँ हाँ बोलो। अब काम करते हैं। पॉइंट नंबर 1 में शायद पूछा भी वो चीज। पॉइंट नंबर 1 बोल रहा है सबसे पहले प्रोबेबिलिटी निकालना, the probability, calculation the probability.
The probability of formula P is equal to, क्योंकि कंटिन्यूअसली कंपाउंडिंग इसलिए मैं ई पावर आर टी लिख सकता हूँ, P divided by U minus D, R minus D भी लिख सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ one point zero five one two seven minus point nine five, ठीक है sir, divided by one point zero eight minus point nine five, तो one point zero eight minus point nine five M plus one point zero five one two seven minus point nine five divided by M R C equal to point seven seven nine है तो point seven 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 nine भी लिख सकते हो, पॉइंट सेवन एट कर देता हूँ। सर आप तो बोल रहे थे ना कि यहाँ चार डिजिट है तो मैं भी चार डिजिट में लिखूँगा, हाँ ऐसा बोल रहा था, आप चार भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ है नहीं। सर आप कैसे यहाँ दोगे, मेरे पास सजेस्टेड है इसलिए मैं कर रहा हूँ, आप चार डिजिट में करो, डजेंट मैटर, चार में करोगे नहीं, तीन ही में तो आंसर आ रहा है, तो तीन में कर लो, पॉइंट सेवन सेवन नाइन लिख लीजिए। तो प्रोबेबिलिटी लिखा तो इसको, अ, अपने उसमें लिख लीजिए, यहाँ क्या है पॉइंट सेवन एट, तो one minus point seven eight, point two two, point seven eight, point two two, point seven eight और पॉइंट टू टू। अब पे ऑफ निकाल ले, यस, नाम लिखूं क्या सर, ये हो गया C U U call option, sir C C U D कर सकते हैं कि, चलो सी यू डी कर लो सर, इसको ऐसे भी कर सकते, सी डी यू भी कर सकते, कर सकते हो, और ये सी डी डी 98 से ऊपर है क्या, यस, तो एक सौ सोलह पॉइंट सिक्स फोर माइनस नाइन्टी एट तो क्या एटीन पॉइंट सिक्स फोर बॉक्स में डाल, और एक सौ दो पॉइंट सिक्स माइनस नाइन्टी एट फोर पॉइंट सिक्स और ये जीरो, ऑप्शन लैप्स हो जाएगा ना। अब ये इसके लिए नोड टू के लिए निकालेंगे वैल्यू ऑफ ऑप्शन और उसका कंपैरिजन इस बार करेंगे इंट्रिंसिक वैल्यू से।
Value note two, value is equal to 18.64 into 0.78, 18.64 into 0.78 plus 4.6 into 0.22, 4.6 into 0.22 divided by 5% का दिया है one point one point zero five one two seven, eighteen point six four into seven eight M plus four point six into point two two M plus M R C divided by zero five one two seven. तो सर ये आ गया रुपीस फोर्टीन पॉइंट सेवन नाइन। ठीक है, पर इसके साथ मैं और एक चीज निकालूंगा, इंट्रिंसिक वैल्यू हमेशा निकाल लिया करूंगा। इंट्रिंसिक वैल्यू 108 और 98, तो 108 माइनस 98 तो 10, higher of above 2, hence value of option. क्यों कर रहा हूं मालूम है ये काम? क्योंकि ये अमेरिकन है। ठीक है, value of option at note 2 is rupees 14.79, higher of 2 above 2 लिख सकते। सर इसमें तो ऐसे नहीं किया ना सजेस्टेड में, उसको छोड़ो ना भाई, उसके चक्कर में पड़ोगे ना तो खेल खत्म हो जाएगा। अब बात किसकी करते, अब बात करते नोट 3 की।
Value is equal to 4.6 into 0.78, 0 into 0.22 divided by 1.05127. तो 4.6 into 0.78 divided by 1.05127. तो सर ये आ गया रुपीस 3.413। ठीक है, हमने 41 ही लिया। ठीक है, अब और एक चीज किससे कंपैरिजन करेंगे, इंट्रिंसिक वैल्यू। यहाँ प्राइस कितना हो गया, 95, लैप्स हो गए तो intrinsic value 0। Hence value of option at note P is equal to higher of to 3.41। ठीक है सर, तो दो चीज निकल के आ गई, एक तो आ गई 14.79, 14.7 और यहाँ आ गई 3.41। ठीक है, यहाँ तक। अब this into this, this into this, बस खत्म। ये कब के, किसका निकलेगा, नोट 1 का 14.79। पेज दूसरा ले लूं क्या? यस, नोट 1 के लिए note 1 value is equal to 14.79 into 0.78 plus 3.41 into 0.22 divided by क्या था फैक्टर 1.05127।
one point zero five one fourteen point seven nine into point seven eight M plus three point four one into point two two M plus M R C divided by one point zero five one two seven. तो ये आ गया साहब eleven point six eight seven, तो सिक्स नाइन ले रहा हूँ। और चाहो तो नोड वन पे इंट्रिंसिक वैल्यू भी चेक कर लो, क्यों? क्योंकि अमेरिकन है। सौ नाइन्टी एट, दो रुपए, दो रुपए हो रहा ना यहाँ, यस, सौ minus ninety eight, two rupees two. Final answer, hence value of call option is rupees 11.69. This is two period binomial model. तो ब्रेक ले ले, क्या ब्रेक ले लेते। एक क्वेश्चन बचा हुआ है टू पीरियड बाइनोमियल मॉडल का, पर उसमें कुछ combination of share and option बोला है, तो कल ब्रेक के बाद ही होने वाला, पर लास्ट में करेंगे उस क्वेश्चन को, ठीक है जी। ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक है जी।